सुप्रिम कोट ने कई बार कई बार अपने निर्णे दे कर कहा कि नागरीकों को शान्तिपूर्ण तरीके से आंदोलन करने का अधिकार है यह बात हमने प्रू की और आरेसेस के जो वकील कोट में लड़ रहे थे उन्होंने जो गुप्त पैकेट दिया जजज को जिसके आधार पर जबरदस्ती ज़े फैसला करवाया गया वो फैसला सुप्रिम कोट के प्रिवियस दिये वे डिसिजन के खिलाप में है जो हाई कोट के जजज को देने का अधिकार नहीं है बहुत सारी लोगों को कानून की बात मालूम नहीं है हाई कोड को सुप्रिम कोड के दिसीजन के दायरे में इडिनेट देने पड़ते हैं उसके पास सुप्रिम कोड के दिये वे निर्णे के विरोध में फैसला देने का अधिकार नहीं है ऐसा किया किया है क्यों? क्योंकि इन्होंने वो धमकी देकर ये फैसला करवाया है ऐसा मेरा कहना है पॉब्लीक लिए बोल रहा हूं मैं ये तो मतलब आप मानते हैं कि जो सुप्रीम कोडिया तमाम जजेज जो है ये जगे जगे जो फैसले हो रहे हैं वो सरकार के दबाव में हो रहे हैं या रिसिस के दबाव में हो रहे हैं या यह सारा कुछ इसी वज़े से कोलेजियम की विवस्ताय रखे गई के लिए मैं कहने के बजाए जस्टीस रमना जो चिप जस्टीस रिटाइब हुए उनके फेरवेल कारेकरम में जस्टीस रमना नहीं ये बात कही है कि हमको ट्रेलीफोन आते है धमकी आते है दबाव आता है अब चिप जस्टीस आफ इंडिया के कहने के बाद विरा हमारे कहने के लिए क्या बचा हुआ है हमको कहने क्या जुरूत है चीब चेस्टिस आप इंडिया को दी कह रहे हैं कॉलेजियम डिमकोटिक सिस्टम नहीं है और दुनिया में कहीं पर भी नहीं है एक कॉलेजियम की वज़े से सिस्टि ओबीसी माइनिर्टी के लोगों को रिप्रेजेंटेशन नहीं मिल रहे हैं यह कहना कि सिस्टि ओबीसी और माइनिर्टी के लोगों में योग यह लोग नहीं है तो यह नालाई की सिस्टि ओबीसी माइनिर्टी के लोगों की है या 75 साल क आजादी में भी तुम लोगों ने उनको नालाइगी बना की रखा ये तुम्हारी नालाइगी है ये मेरा सवाल है तो तुम फिर तो राज करने के लाइग नहीं हो इसका मतलब है तुम राज करने के लाइग नहीं हो तुम खुद ही कहे रहे हो देश के कि एसी एस्टी ओबी सी के 50 परसेंट से लगबग जीलो में जिला धिकारी है देश चला रहे हैं कि ये कहिना कि उनके पास योग जिता नहीं है वह आल इंडिया की परिक्षा पास करके Union Public Service Commission की All India की परिक्षा मेरीड में पास करके आ रहे हैं इस बात को मैं नहीं मानता इसलिए Judicial Commission बनाया जाना चाहिए Higher Judiciary से लेकर Law Judiciary तक और उस Commission में District जैसे District लेवल के Judges नियुक तो होने चाहिए और उसको 10-15 साल के सेनेरटी में Supreme Court में ले जाना चाहिए सब्सक्राइबिनेट सेगरेडरी तक लोग मिलते है All India की प्रिक्षा लेकर तो इसमें क्यों नहीं मिल सकते है जरू मिल सकते हैं कई शिज़े चल रही है परिबार चल रहा है और जाती वाद है रहा है ब्रामनवाथ चल ला है तमाम प्रकार का बात चल लाए शिफारइशे चल लई है कॉलेजीएम जो निर्दोश व्यवस्ता आई इस बात को बहुत सारी लोग नहीं मानते अम्मीन ही मानते और उसके बाद फैस्लों अब तो इनाम देने की भी परंपरा चल पड़ी है अगर मान लो सरकार की फेवर में फैसले होते हैं जैसा यह कई आंदोलन करने का मौली कदीकार होने के बाद में यह कहना और और आपको सुनकर हैरानी हो जाएगी कि वह पैकेट लिफाफा देने के पहले वह जज खुद ही उसको रोक रहा था है अरेसिस के वकील को कि आप गलत कह रहा हो और और पैकेट के पैकेट आया पैकेट आने के Packet आने के बाद हमारे वकील ने फिर दोस्मौर्दा ने कहा यह Packet में जो भी है मुझे बेक ले रहा हूं आने के बाद आपके बात सुनेंगे यह कह और जज चम्बर में गए जाने के बाद आते ही हमारी PIL डिस्मिस किया और हमारी वकिल की सुना ही नहीं और जज ने जो निर्णे दिया आप सुनकर हैरान हो जाओगे उस जज ने पांस तारीक को मैंने रात के नव बज़े जब जज ने अभी तक कोई अपना जस्टिफिकेशन वाला जजजमेंट नहीं लिखा कहा तो छे तारीक को जजजमेंट लिखा गया अगर मैं वहां नहीं बोलता तो शायद वो लिखा वा जजजमेंट भी नहीं आता है वो मामला अब सुप्रियम कोड में गया हुआ है और सुप्रियम कोड में इन लोगों को पुशा जा रहा प्रत्राइब लेकर हम सुप्रिम्गोड कोई जस्टिफिफिकेशन जो है जज्मेंट नहीं दिया सकता है तो यह मेरा कहना है धमकी की वज़े एक बात और देखी जा रही है और पुलीश का को पुलीश का वकील अर्गूमेंट नहीं कर रहा था जो आरेश्यस का समर्थक वकील है आरेश्यस ने पुलीस का जो सरकारी वकील है उस पर यकिन नहीं किया आरेश्यस ने सरकार को कहलवा कर फड़न्यवीश को कहलवा कर आरेश्यस का वकील लगवाया मनोर को शचांग मनोर का नाम जानते हो ना वो तो वेलनों ने तो आरेशेस का समर्थ अखादमी करके नाखपूर में सभी लोग जानते हैं उसका बेटा जो है उसको लगाए तो मैंने वकील को पूछे असिस्टन कविश्टन के वहां यह बात कर रहा था वो सरकारी वकील नहीं वकील नहीं है वह अमने लगाया तो मैं कि इसका बेनिक है यह सरकार के वकिल पर यकिन नहीं है या उनको धमकी देने का काम सरकारी वकिल शायद करने के लिए रजामन नहीं होगा